आज हम बना रहे हैं बिहार और यूपी का ये फेमस thekua. ये thekua की रेसिपी आज आप लोग के साथ शेयर करूंगी, जो बहुत ही खास था, कुरकुरा और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट होता है, कुकीज़ के जैसा। तो आप इसे देसी कुकीज़ भी कह सकते हैं। ये देखिए, मैं इसे तोड़ रही हूँ, कितना सॉफ्टली ये टूट जा रहा है और खाने में बहुत ही क्रंची और क्रिस्पी होता है, बिल्कुल बिस्किट के जैसा। वैसे तो ये Chhath Puja में बनाया जाता है, लेकिन ये इतना टेस्टी होता है कि इसे हर त्यौहार पे हम लोग बनाते हैं, खाते हैं और अपने घर में सभी को खिलाते हैं। तो बच्चों को बाहर का बिस्किट ना देके आप उन्हें इसकी आदत डालिए, बहुत ही टेस्टी होता है। तो यहाँ पे मैंने लिया हुआ है एक कटोरी जितना गेहूं का आटा और आधी कटोरी जितना मैं इसमें मैदा मिक्स कर रही हूँ। इससे बहुत ही अच्छा क्रंच आएगा आटे और मैदे का, इसलिए दोनों को साथ में मिक्स करके बना रही हूँ। साथ में मैं ले रही हूँ ये दो बड़ी इलायची और चार छोटी इलायची, ये ज़रूर डालिएगा, दोनों से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो मैंने इस तरह से इसे दरदरा कूट लिया था, जो कि एक बड़ा चम्मच जितना पाउडर बन के तैयार हुआ है और एक बड़ा चम्मच जितना ही ये सौंफ है, ये भी ज़रूर डालना है। और यहाँ पे चार चम्मच जितना घिसा हुआ नारियल है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप ड्राई वाला नारियल यूज़ करिएगा, लेकिन ये तीनों चीज़ें इसमें ज़रूर डालिएगा। बस ये तीन चीज़ें ही इसमें डलती है और कोई ड्राई फ्रूट्स नहीं जाता है। और यहाँ पे मैंने लिया हुआ है वन थर्ड जितना चीनी। तो चीनी आपको इस तरह से एक बड़े कटोरे में डाल दीजिए और इतना पानी डालिए कि बस पानी चीनी से थोड़ा सा ऊपर आ जाए, वो मैं अभी आपको दिखा दे रही हूँ। बस इतने ही पानी में इसे डिप करके रख दीजिए थोड़ी देर के लिए। इसके, इसे ना गर्म करना है और ना ही घोलना है, बस ऐसे ही आप इसे रख दीजिए और फिर हम इसको इसी पानी से आटे को गूंद कर तैयार करेंगे। तो चलिए, तब तक ये मेल्ट होता है जब तक हम अपना आटा तैयार कर लेते हैं। तो आटे में मैं वन भाग जितना ये घी डालूंगी। अगर एक कटोरी आपका आटा है तो उसका वन फोर्थ आप घी लेना है। तो यहाँ देखिए, यहाँ पे देसी घी का इस्तेमाल कर रही हूँ मैं। आप यहाँ पे ऑयल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन घी का यूज़ करेंगे तो अच्छा स्वाद आएगा और अच्छा क्रंच आता है, खास्ता ये ज़्यादा बनता है। तो घी डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो बस इसको अच्छे तरह से आटे में मल मल के आपको मसल मसल के इसे मिक्स कर देना है। जब ये आटा अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा घी इसमें, तो देखिए ये ऐसे बनने लगेगा। तो आप समझिए अब अच्छी तरह से ये मिक्स हो चुका है। तब हम यहाँ पे जो चीनी और पानी का ये घोल बना के तैयार किए हैं, इसको हल्का हल्का इसमें डालेंगे। एक साथ एक खट्टे मत डाल दीजिएगा, डालते जाइएगा और ऐसे हाथों से मिक्स करते जाइएगा। आटे और पूड़ी के जो हम लोग डो बनाते हैं आटे का, उस तरह से नहीं मसलना है, बस आपको ऐसे मत डालते जाना है और सब आटे को हाथों से इकट्ठा करते जाना है। तो बस इकट्ठा करना है, मसलना नहीं है। रोटी या आटे पराठे के डो के जैसा इस आटे को।
बस इकट्ठा करते जाइए इस तरह से। देखिए दबा दबा के सबको एक जगह करके इकट्ठा कर देना है कुछ इस तरह से। देखिए ये रफली कुछ इस तरह से बन जाएगा। उसके बाद आप इसे गोल गोल अपना जिस साइज़ का आपको बनाना है उस तरह से डो बना लें और ये लकड़ी का सांचे पे हल्का सा हाथों से घी लगा दें ताकि जब हम इस पर दबाएंगे तो इसमें चिपकेगा नहीं। और बस ध्यान देना है कि जब हम इस तरह से प्रेस कर रहे हैं तो कॉर्नर इसका फटे नहीं, उस पर क्रैक ना आए, वो चिकना रहे। अगर वो, क्योंकि अगर कॉर्नर पे क्रैक रहेगा तो जब हम इसे फ्राई करेंगे तो उसके अंदर बहुत सारा ऑयल चला जाएगा, इसलिए उसे चिकना कर लीजिए कुछ इस तरह से। और ये मोटा मोटा ही बनाना है आपको, पतला ज़्यादा नहीं बनाना है, नहीं तो वो बहुत ज़्यादा आपका हार्ड हो जाएगा। तो मोटा बनाना है और बहुत ही हल्के आंच पे हमें इसे सेकना होगा। तो फ्राई कैसे करना है चलिए अब मैं आपको वो दिखा देती हूँ। अगर आपके पास सांचा नहीं है तो आप इसे हाथ पे भी बना सकते हैं। ये देखिए मैं एक आपको हाथ से भी बना के दिखा दे रही हूँ। इस तरह से प्लेट पे रख के चिकना कर लीजिए दोनों साइड से, या फोक है या फिर आपके पास कद्दूकस है ना, तो उसके ऊपर भी आप इसे प्रेस कीजिएगा तो इस तरह से डिज़ाइन बन जाएगा। तो ये सांचा नहीं है तो आप हाथों से भी बना सकते हैं। ऑयल कितना गर्म है ये चेक करने के लिए आप उसमें एक आटे का टुकड़ा डाल दें और ये जब इस तरह से बिल्कुल ऊपर आ जाए, फ्लोट होने लगे, तो समझिए ऑयल अब आपका तैयार हो गया है, गर्म हो गया है। तो जब एक बार ऑयल गर्म हो जाए तो फिर उसे आप बिल्कुल सिम कर दीजिए और जब आप इसे thekua डाल रहे हो तो ऑयल का जो गैस है वो बिल्कुल सिम रहना चाहिए, आप उसे हाई या मीडियम पे मत रखिएगा। और इस तरह से आप एक एक करके सबको अंदर डाल दीजिए। ध्यान दीजिएगा कि जितने भी आप इसमें डाल रहे हो वो अच्छी तरह से सब thekua ऑयल में डिप हो। जब ऑयल पूरी अच्छी तरह से ऊपर तक रहेगा तभी ये दोनों साइड में अच्छे से पकेगा, नहीं तो कहीं से ये वाइट रह जाएगा और कहीं पे ये ब्राउन हो जाएगा। तो इक्वली पके इसलिए ऑयल का पूरा होना इसमें बहुत ज़रूरी है कि ये thekua जो है कढ़ाई में पूरा डिप हो जाए ऑयल के अंदर। और आपको बहुत ही हल्के हाथों से देखिए इसे पलटना है, कढ़ाई के साइड का सहारा लेते हुए एक साइड से उठाइए और उसी साइड से पलट दीजिए ताकि आपको छींटा भी ना पड़े और ये आराम से पलट जाए। तो बहुत ही हल्के हल्के हाथों से आप आप इसे पलटिएगा, क्योंकि जैसे ही चीनी कैरमलाइज होती है ना तो ये बहुत सॉफ्ट हो जाता है। तो इसे बहुत ही लाइटली आपको हैंडल करना पड़ेगा। बस यहीं पे आपको ध्यान देने की ज़्यादा ज़रूरत है। और ये ऑयल में जो ये बुलबुले आ रहे हैं ये कंटिन्यू ऐसे ही आने चाहिए। अगर बुलबुले नहीं आ रहे हैं तो इसका मतलब ऑयल ठंडा हो गया है, तो आप उस समय गैस को थोड़ा सा मीडियम पे कर दीजिए और फिर जब ये तेज़ी से बुलबुले उठने लगे तो आप फिर से स्लो कर दीजिए। देखिए अब ये अच्छी तरह से सिक गया है।
फ्रंट से भी और बैक से भी मैं आपको पलट के दिखा रही हूँ। ये दोनों तरफ इक्वल सिखा है, जैसे आगे भी है वैसा ही कलर पीछे भी है। इसलिए ऑयल में इसका डिप होना बहुत ज़रूरी है ताकि नीचे और ऊपर दोनों साइड इक्वल ये सीखे। कहीं पे डार्क या कहीं पे लाइट देखिए आपको ये नहीं दिख रहा है। तो इस तरह जालीदार वाले प्लेट में इसे रख दीजिए ठंडा होने के लिए। जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो भी निकल जाएगा और ये ठंडा भी जल्दी हो जाएगा। जब तक ये गर्म रहेगा तब तक तो ये बहुत सॉफ्ट रहता है, पर ये जैसे ही ठंडा होता है बिल्कुल कुकीज़ के जैसा हो जाता है, क्रंची और करारा और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट। तो ये कुकीज़ ज़रूर बनाइएगा, अपने बच्चों को खिलाइएगा ताकि हमारे ये पुरानी जो देसी परंपरा है बनी रहे, बरकरार रहे, उनको भी इसका स्वाद पता चले। मुझे यकीन है उन्हें बहुत पसंद आएगा। उनके लंच बॉक्स में भी आप दे सकते हैं एज ए स्नैक्स। ये बहुत ही अच्छा और हेल्दी है, आप इसे ज़रूर बनाइएगा। और रेसिपी कैसी लगी मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में। सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाइएगा ऐसे ही अच्छी और देसी रेसिपी देखने के लिए।